दोस्तों आप कैसे हैं ठीक होंगे कुछ से कोश्चन आपको दिखाई दे रहे होंगे यह जो कोश्चन होंगे यह कोश्चन सौल करने साइध सबको आते होंगे लेकिन हम जो आपको बताने वाले हैं कि आप इनके आंसर सबसे आसान कैसे ले सकते हैं सबसे कम समय में यह पहला परिसान ना है, आप क्या करोगे, देखना, आपको करना क्या है, आप इसे 13 से भाग दें, उल्टा भाग इना साट करिये, 1349, 1349, जितनी बार भाग गया, वो एक आमान, कतम, 1349, अब 49 गया तो बचा कितना 9, और 9 का भाग 13 में दें, तो 13 भाग एक बार गया, तो ये भी कामा आप ऊपर जो बचा था, ज आपने भाग दिया, तो उपर नी, 4, तुनी 8, एक बचा, बेक का भाग दिया, कितना ? 4, तो यह आनसर हो गया, यह आपका आनसर हो गया, 3, 1, और यह भाग गया था, दो बार और यह आपका 4, हो गया ए का मान ये, बी का मान ये, सी का मान ये, डी का मान ये, चार दुच्छे, साथ, तीन, दस, इसका अंसर दस, आपको कुश्चन होगे एक बाँ और सुन लेगा, नहीं समझ पहा है अगर हम तेरा बटेर तालिस दिया है, बराबर कुश ऐसा दिया गया है, ये देख की बच्छे डर जाते हैं, कैसे करना है सर ये, कैसे करना है रिखे तेरा से भाग दिया, तेरा तेरा बटेर उन तालिस, जितनी बार भाग गया वो एक का मान है अब 9 का भाग दिया एक बार गया एक बार गया चार बच्चा जितनी बार भाग गया वो B का मान है आपने कहाई कि 4 का भाग दिया दो बार गया जितनी बार भाग गया वो C का मान है और एक का भाग दिया चार ये D का मान है तो आगे A, B, C, D के बान आपसे कुछी पुछा जाए आपका question हो गया है, ठीक, अगला question देखेगा, जब आपको उपर power में दिया जाए, तो power देखे, X की power में जो उपर लिखा जाए, उसको उपर लिख दीजिए, PQR, और जो नीचे करणी में दिया जाए, उसको नीचे मे उपर क्या लिखा है? 4, 6 और 10, नीचे क्या लिखा है? जब करणी में कुछनी होता है? 2, 3, 5, तो ये 2, 3, और ये कितना? 5, into, इन्टो ये हो गया, ये 5 की power ये कितना है? 6, 12, 15, तो ये 6, 12, 15, और नीचे क्या लिखा होगा है? 2, तो 2, 3, 5, ये हो गया, 2, 3 और 5, आपने 2 से काटा तो यह हो गया दो तीन से काटा तो यह हो गया दो इससे काटा तो आ गया दो तो यह पांस की पावर दो दूनी चार दुरी आठ तो पांस की पावर कितना मिल गया आठ आप ने इसको काटा तो यह हो गया तीन इससे काटा कितना मिल गया चार यह कितना मिला तीन तो चा आपको दे दिया जाए और यहाँ पर question यह पुछा जाए, इसका मान क्या है, सब ही लोग कर लेंगे, ठीक है, आप लोग कोशिस करना जब नहीं आएगा तो आपको बताएंगे, इसमें दुसा question note कर लिजेगा, question लिखिएगा, इसको हल करने पर जो numbers आएगे, यह जो संख्या आएगी, कुल कितने number से भाज्य होगी, दूसा question, तीसा एट कर लिजेगा, यह जो संख्या होगी, यहाँ इसको solve करने के बाद जो संख्या आएगी, उस संख्या को हल करने पर जो आएगी, यह power में है, जो संख्या आएगी, उसमें अंग कितने होंगे, यह दो गोशन आप पावर D का आमान 8 है तो 7 की पावर D का आमान लाज से 60 किया अच्छा 7 का आमान क्या दिया है 6 की पावर C तो यहां लिखा 6 की पावर C देखा आपने 6 का आमान क्या दिया है 5 की पावर B तो 6 को उटाया हो 5 की पावर B देखा 5 का आमान क्या दिया है 4 की पावर A तो यहां अगला कोशन देखिएगा अगला कोशन क्या है कोशन को लास से साट करिए तो लास से साट करेंगे समझेगा j की power c का मान x है z का मान y की power b तो y की power b और y का मान x की power a basic equal answer 1 क्या हो गया मैं अगला question देखिएगा c की power z का मान c का मान दिया है b की power y b का मान दिया है a की power x दुनों के basic equal answer कितना लूए आपका question हो गया इस तरह के सवाल एक्जाम में 90% सवाल बिना इपन चलाए हो जाते हैं देखे कैसे आपको यह देखिए कितने पर दिये हैं 1,2,3,4,5 आंसर वही हुआ जिसने उपर 5 दिया हो आपको नीचे option दिये गया थे उपर 5 दिया हो आपका अंसर हो गया चलिए अगर आप solve करना साथ है इसके matter बहुत सारे बनते हैं हम आपको यह पुरा type पढ़ा देंगा अभी आपको ने answer निकालना बताया कैसे लिखेंगे देखिए 1,2,3,4,5 उपर लिख लिए 5 फर्स और लास का multiple फर्स और लास का multiple यह इसका answer हो गया यह आपकी question हो गया Thank you guys